भीषण गर्मी के बीच bihar वासियों को मिलेगी बड़ी राहत। आज कई जिलों में बारिश को लेकर मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। बता दें कि पटना समेत दक्षिण bihar में भीषण गर्मी के बीच मौसम विभाग ने बारिश का अलर्ट जारी किया है। इसके साथ ही मौसम विज्ञान केंद्र पटना ने bihar में मानसून को लेकर अच्छी खबर दी है और बताया है कि मानसून के बादल तय समय पर ही bihar में प्रवेश करेंगे। मौसम विभाग के मुताबिक 13 से 15 जून के बीच bihar में मानसून दस्तक दे सकता है और इस बार भी सामान्य बारिश होने का अनुमान है। भारत में मानसून के प्रवेश के साथ ही bihar को भीषण गर्मी से थोड़ी राहत मिली है। बीते शनिवार की देर रात बगहा, बेतिया, सीतामढ़ी, शिवहर, मोतिहारी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा और मधुबनी में तेज आंधी के साथ बारिश हुई। शुक्रवार की सुबह बेगूसराय में बारिश हुई, जबकि आज 12 जिलों में बारिश के आसार हैं। वहीं दक्षिण bihar के कुछ जिलों में भीषण गर्मी का कहर भी जारी है। मौसम विभाग ने आज रविवार को दो से चार जिलों में दिन रात लू चलने का अलर्ट जारी किया, लेकिन वहां भी प्री मानसून के आने से लोगों ने राहत महसूस की है। सहरसा में पिछले दो दिनों से जिले में जारी तेज गर्मी से लोगों को थोड़ी राहत मिली है। तापमान में कमी रहने से लोग अब राहत महसूस कर रहे हैं। बीते शनिवार को अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस रहा, जबकि गुरुवार को तापमान 42 डिग्री सेल्सियस तक जा पहुंचा था। तापमान में कमी से बाजार में रौनक बढ़ी है। वे लोग दिनचर्या के कार्य से बाहर भी निकलने लगे हैं। मौसम विभाग ने अगले पांच दिनों के लिए मध्यम अवधि के पूर्वानुमान जारी किया है, जिसके अनुसार अधिकतम तापमान 33 डिग्री से 34 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का अनुमान है, जबकि न्यूनतम तापमान 21 डिग्री से 22.10 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का अनुमान जताया गया है। सुबह के समय सापेक्ष आर्द्रता 85 से 90 प्रतिशत के बीच व अपराह्न सापेक्ष आर्द्रता 25 से 45 प्रतिशत के बीच रहने का अनुमान जताया गया है। इस दौरान हवा की गति 20 किलोमीटर प्रति घंटा से लेकर 25 किलोमीटर प्रति घंटा चलने की उम्मीद है। वहीं उत्तर bihar में पिछले दो दिनों से जिले में जारी तेज गर्मी से लोगों को भी थोड़ी राहत मिली है। तापमान में कमी रहने से लोग अब राहत महसूस कर रहे हैं। हवा अधिकतर पूर्वी, पश्चिमी व पूर्वी दिशा में बहेगी। आने वाले दिनों में लगातार मध्यम बारिश होने के साथ बादल भी छाए रहने की संभावना बनी हुई है। मौसम विभाग ने जारी बुलेटिन में कहा है कि आने वाले दिनों में लगातार झोंकेदार तेज हवाओं के साथ बारिश होने की संभावना बनी हुई है। ज्यादातर आसमान बादलों से भरा रहेगा, लेकिन 3 जून तक रह रहकर बिजली की चमक गरज के साथ सतही तेज हवा के साथ बारिश होने की जबरदस्त संभावना बनी हुई है। पशुओं को इस समय पेड़ों के नीचे न रखें। किसान को धान की सीधी बुआई करनी है तो जून के प्रथम सप्ताह से जून के तीसरे सप्ताह तक कर देनी चाहिए। अच्छी उपज लेने के लिए बारिश आरंभ होने से 15 से 20 दिन पूर्व बुआई करना उचित होता है। इस विधि में मशीन द्वारा बुआई करने के लिए बीज की मात्रा 20 से 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बीज को उपचारित करके बुआई में प्रयोग करें।
किसानों को ये कार्य लोकल मौसम को देखते हुए व क्षेत्र की मौसम जानकारी के अनुसार करनी चाहिए। आम की फलियों में कोयल विकार या आंतरिक सड़न रोग की रोकथाम के लिए बोरेक्स शून्य दशमलव आठ ग्राम प्रति लीटर पानी में घोलकर बनाकर 10 दिन के अंतराल पर छिड़काव करें। किसान धान की नर्सरी लगाने के लिए खेत की तैयारी करें। बीज को उपचारित करके नर्सरी में डालें। जितने भाग में धान की रोपाई करनी है उसके दसवें भाग में नर्सरी डालें।